Welcome back to my YouTube channel worldliterature. आज जो टॉपिक हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वो है the Nowhere Man novel by Kamala Markandaya. Kamala Markandaya का ये जो नॉवल है इसके अंदर जो मेजर थीम आज हम डिस्कस करेंगे वो है रेशियल डिस्क्रिमिनेशन, कि किस तरह से एक जो ब्राह्मण मैन है उसको अपने ही कंट्री इंडिया में रेशियल डिस्क्रिमिनेशन को फेस करना पड़ता है। लेकिन जब वो उन कंट्रीज़ में जाता है जिनको कभी, जिन्होंने कभी इनको कॉलोनाइज्ड किया था, लाइक जैसे ब्रिटेन ने इंडिया को कॉलोनाइज़ किया था, यहाँ पे ये जब इंग्लैंड जाता है तो वहाँ पे जाके इसके साथ किस तरह से रेशियल डिस्क्रिमिनेशन जैसा बिहेवियर जो है वो किया जाता है। तो इस चीज़ को हम डिस्कस करेंगे। अपना लेक्चर जो है वो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अपने राइटर को डिस्कस करेंगे। हमारी जो राइटर हैं Kamala Markandaya, इनकी बर्थ हुई थी 23 जून 1924 में, इनकी डेथ हुई थी 16 मई 2004 में। इनको जो है वो कमला परनया के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ पे इनका जो मैरिड नेम है वो कमला टेलर है। ब्रिटिश इंडियन नॉवलिस्ट थी और जर्नलिस्ट थी। इनको जो है वो one of the most important Indian novelist writing in English का जो अवार्ड है ना वो दिया जाता है। यहाँ पे इनको जो है ये टाइटल दिया जाता है कि अगर english राइटिंग में इंडियन नॉवलिस्ट में कोई बहुत ग्रेटेस्ट राइटर हैं तो वो Kamala Markandaya हैं। ये हो गए हमारी राइटर। अब डिस्कस करते हैं हम अपने नॉवल का इंट्रोडक्शन। ये जो नॉवल है The Nowhere Man, ये 1972 में पब्लिश हुआ था। english लैंग्वेज में इसको लिखा गया है, Kamala Markandaya ने इसको लिखा है। मार्कंडेय का ये सेवन्थ नॉवल था इनके लिटरेरी करियर में, और ये जो नॉवल है ये एक ट्रेजेडी है जिसके अंदर एलिनेशन को दिखाया गया है और किस तरह से एक एल्डरली ब्राह्मण श्रीनिवास जो है वो अपनी जो लाइफ है इन लंदन में एक्सपीरियंस करता है। मीन्स कि एक लंबे अरसे से वो लंदन में रह रहा था, लेकिन जो रेशियल डिस्क्रिमिनेशन जैसी डिजीज़ है उसको भी लग गई थी। मीन्स कि उसको भी ये सब चीज़ें जो है वो फेस करना पड़ी थी। नॉवल के करेक्टर्स को डिस्कस करते हैं। सबसे पहले जो हमारा मेन करेक्टर है वो है श्रीनिवास का करेक्टर, जो कि इंडियन ब्राह्मण स्कॉलर है। इसकी वाइफ है वसंता, जो कि एक ब्राह्मण गर्ल थी। इसके दो बेटे होते हैं श्रीनिवास और वसंता के, जिसका नाम लक्ष्मण एंड सीहू है। और थर्ड पे जो फोर्थ करेक्टर है हमारा वो है मिसेस पिकरिंग, एंड जो हमारा लास्ट करेक्टर है वो है फ्रेड फ्लेचर। ये हमारे इसके अंदर इंपॉर्टेंट करेक्टर हैं। श्रीनिवास जो कि इंडियन ब्राह्मण स्कॉलर है, वसंता जो कि इसकी वाइफ है, लक्ष्मण एंड सीहू जो हैं वो इन दोनों के बेटे हैं। मिसेस पिकरिंग जो हैं वो श्रीनिवास की फ्रेंड बनती हैं और जो फ्रेड फ्लेचर हैं वो नेबर में रहते हैं श्रीनिवास के। इस तरह से होता है कि जो नॉवल का प्रोटैगनिस्ट है The Nowhere Man का श्रीनिवास, अब ये जो है ना एक इंडियन ब्राह्मण स्कॉलर है और इसने जो अपनी सारी यूथ थी या फिर जो अपनी सारी यंग एज थी इसने साउथर्न इंडिया के अंदर गुजारी थी, जो कि प्री इंडिपेंडेंस टाइम से पहले का है। मीन्स कि अभी इंडिपेंडेंस जो है वो मिली नहीं थी इंडिया को ब्रिटिश से या फिर जो भी ईस्ट इंडियन कंपनी थी उस टाइम पे उन सबसे। अब ये जो है ना ये इसकी शादी होती है एक ब्यूटीफुल ब्राह्मण गर्ल से जिसका नाम होता है वसंता।
अब यहाँ पे इसकी जो है वो मैरिज तो हो जाती है, उसके बाद जब मैरिज होती है ना तो ये इंग्लैंड को विज़िट करने के लिए जाता है। अब वहाँ पे इसलिए जाता है क्योंकि इसको एकेडमिक एक्सीलेंस की वजह से जो है ना वहाँ इंग्लैंड जाने का चांस मिलता है, इसलिए जो है ये इंग्लैंड को विज़िट करने के लिए जाता है। बहुत जल्द यह जो है वो बिजनेसमैन बन जाता है और एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन इंग्लैंड में बन जाता है। सक्सेसफुल बिजनेसमैन बनने के बाद ये जो है अपनी वाइफ वसंता को भी इंग्लैंड ले जाता है। वहाँ पे जो है ये अपने Indian beliefs, traditions, habits, dress means के हर चीज़ को इंडिया से अब शिफ्ट कर रहा है इंग्लैंड में। मीन्स के अब खुद वहाँ पे जाएगा तो मीन्स कि इसको अब रेशियल डिस्क्रिमिनेशन की तरफ जा रहा है। इंडिया में रहते हुए तो रेशियल डिस्क्रिमिनेशन हो ही रहा था क्योंकि ये एक ब्राह्मण था, लेकिन अब लंदन में जाके इनके साथ क्या होगा, क्योंकि इनका जो कल्चर है वो इंडियन है, इनके जो बिलीव्स हैं, इनकी जो कस्टम्स हैं, नॉर्म्स हैं, ये हर चीज़ को इंडियन की जो भी चीज़ें हैं उनको फॉलो करते हैं। और जब आप एक कंट्री से बिलोंग करते हैं और आप उस कंट्री में जाएं जो खुद को पहले ऑलरेडी जो है वो सुपीरियर कंसीडर करता हो, तो वहाँ जाकर जो है वो आपके आइडेंटिटी क्राइसिस कैसे होंगे, अब वो जो है हम स्टोरी में डिस्कस करेंगे। अपनी वाइफ वसंता के साथ इंग्लैंड आ जाता है तो उस टाइम पे ये बहुत ज़्यादा प्रॉस्पीरियस हो जाते हैं, मीन्स कि इनकी फाइनेंशियल कंडीशन बहुत अच्छी हो जाती है। इनके जो हैं तो वो दो बेटे होते हैं, लक्ष्मण एंड सीहू। अब ये जो दोनों हैं वो इनके बेटे हैं और श्रीनिवास एंड वसंता जो है वो इनसे बहुत ज़्यादा जो है वो प्यार करते हैं। अब जो है वो सेकंड वर्ल्ड वॉर स्टार्ट होने वाली है और जो कि उन्होंने अपना घर जो है ना वो साउथ लंदन में ले लिया है। अब ये वहाँ पे रह रहे हैं और अपनी जो भी इनकी रिक्वायरमेंट्स हैं फ्यूचर को लेकर या फिर जो आने वाले कल में इनको ज़रूरत होगी, इन्होंने उस हर चीज़ को बाय कर लिया है और उन्होंने एक घर भी बना लिया है, जिसकी वजह से वसंता बहुत ज़्यादा हैप्पी है कि फाइनली जो है ना उन्होंने अपना एक छोटा सा लैंड बाय कर ही लिया है लंदन में। अभी जो इनका बड़ा बेटा है लक्ष्मण, वो है इंजीनियर ब्रिटिश आर्मी में, और इनका जो यंगर सन है सीहू, वो है नेविगेटर है रॉयल एयरफोर्स में। अब जब अनफॉर्चुनेटली होता क्या है कि जब वर्ल्ड वॉर टू होती है तो इसका जो बेटा सीहू है उसकी जो है ना एम्बुलेंस एक्सीडेंट में डेथ हो जाती है। अब उसकी डेथ के बाद इसकी जो मदर है वसंता बहुत ज़्यादा अपसेट होती है, उसकी कंडीशन टेरेबल हो जाती है। उसके बाद लक्ष्मण जो है वो एक पैट नामी गर्ल से जो है ना वो शादी कर लेता है। अभी जो पैट है वो english गर्ल है और प्लाईमाउथ में जो है ना ये रहती है। अब ये जो है इसके साथ शादी कर लेता है। उसके बाद जो है ना ये अपने पेरेंट्स के साथ रहना तो शुरू कर देता है, लेकिन अपनी जो वाइफ है उसको अपने साथ नहीं लेके आता है। अब जब अपने बेटे की शादी का सुनती है तो वसंता और ज़्यादा शॉक्ड हो जाती है और ज़्यादा अपसेट हो जाती है। उसके बाद जो है वो वसंता को जो है वो ट्यूबरक्लोसिस हो जाता है। इस डिजीज़ की वजह से वसंता की जो है वो डेथ हो जाती है। वसंता की डेथ के बाद जो श्रीनिवास है उसका जो बिज़नेस है उसमें उसको बहुत ज़्यादा लॉस होता है। उसकी जो कंडीशन है वो डेस्परेट हो जाती है, फीबल हो जाता है और वो पजल्ड भी हो जाता है और वो ना एक अलाइन लैंड पे ना ख़ुद को बहुत ज़्यादा जो है वो अलोन फील करता है। इसकी ये डिफ़िकल्ट सिचुएशन जो है ना वो बैलेंस नहीं हो पा रही थी। तो श्रीनिवास को जो है ना वो एक एल्डरली लेडी मिलती है जिसका नाम होता है मिसेस पिकरिंग। अब ये मिसेस पिकरिंग के साथ इसका टाइम बहुत अच्छा गुजरता है। मिसिंग पिकरिंग एक हेल्पलेस लेडी थी, इन दोनों की फ्रेंडशिप होती है और ये as a husband and wife जो है ना वो रहना स्टार्ट कर देते हैं। उसको जब पता चलता है कि इसका फादर जो है वो मिसेस पिकरिंग के साथ as a husband and wife रह रहा है तो इसको जो है बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। लक्ष्मण जो है उसको बाद में इसके फादर की जो एक डिजीज़ है उसके बारे में पता चलता है, लेप्रोसी, जो कि एक इन्फेक्शन है। मिसेस पिकरिंग जो है वो इसके बहुत ज़्यादा ख्याल रखती हैं और उसकी केयर करती हैं श्रीनिवास की, और उसके बाद जो है वो ठीक भी हो जाता है। उसके बाद श्रीनिवास जो है ना वो अब इकोनॉमिकली भी काफ़ी स्टेबल हो चुका है। जब इसकी वाइफ की डेथ हुई थी तब तो बहुत ज़्यादा अनस्टेबल हो चुका था, बिजनेस में लॉस हो रहा था, लेकिन जब से मिसेस पिकरिंग इसको मिली है तो इसकी इकोनॉमिकल कंडीशन जो है ना वो अब बेटर होना शुरू हो गई है। मिसेस पिकरिंग भी बहुत ज़्यादा इसको सपोर्ट कर रही हैं। अब यहाँ पे इनके साथ एक ना यहाँ पे प्रॉब्लम हो जाता है। पीसफुल हैप्पी लाइफ चल रही थी, श्रीनिवास के नेबरहुड में फ्रेड फ्लेचर रहते हैं। अब ये जो है ना वो श्रीनिवास को हरास करना स्टार्ट कर देते हैं। हरास क्यों करते हैं? क्योंकि वो एक इंडियन है श्रीनिवास, ऊपर से ब्राह्मीण है। यहाँ पे जो है वो रेशियल डिस्क्रिमिनेशन स्टार्ट हो जाता है। अभी जो फ्लेचर है इसकी जो रेशियल डिस्क्रिमिनेशन है इसकी कोई बाउंड्री नहीं है। मीन्स के ये इतना ज़्यादा टॉर्चर करते हैं श्रीनिवास को, उसको अब्यूज़ करते हैं, उसके ऊपर कभी तार फेंक देते हैं या फिर उसके जो घर के बाहर है कभी डेड माइस फेंक देते हैं। इस टाइप की जो डिफरेंट डिफरेंट ये टैक्टिस है ना वो अपनाते हैं ताकि रेशियल डिस्क्रिमिनेशन जो है ना वो उसको स्ट्रॉन्गली उससे अब्यूज़ किया जा सके श्रीनिवास को। फ्लेचर खुद तो टॉर्चर कर ही रहा था श्रीनिवास को, फ्लेचर ने अपने सारे फ्रेंड्स को भी मिला लिया ताकि ये जो जगह है ना यहाँ को छोड़कर चला जाए, यहाँ पे जो लैंड इसने लिया हुआ है इस जगह को छोड़कर हमेशा के लिए यहाँ से चला जाए। राइटर ने हमें यहाँ पे शो करवाया कि किस तरह से वेस्ट जो है वो हमेशा से रेशियल डिस्क्रिमिनेशन करता आ रहा है टुवर्ड्स ईस्ट, कि ईस्ट को जो है वो हमेशा लोअर समझा जाता है, वेस्ट जो है वो ख़ुद को सुपीरियर समझता है, ईस्ट जो है वो उसको हमेशा से इल मैनर्ड कंसीडर किया जाता है, जो वेस्ट है वो हमेशा खुद को वेल मैनर्ड कंसीडर करता है। यहाँ पे श्रीनिवास के साथ बहुत ही इल ट्रीटमेंट होता है, उसको टॉर्चर किया जाता है विदाउट एनी रीज़न। उसके बाद जो है ये इसकी इतनी पैथेटिक सिचुएशन हो जाती है कि श्रीनिवास की डेथ हो जाती है। अब जब इसकी डेथ होती है ना, फ्लेचर जो है वो इसकी, क्योंकि वहाँ पे इंडियन कल्चर में यह है कि डेड बॉडी को जो है वो जला दिया जाता है, तो फ्लेचर जो है वह इसकी डेड बॉडी को जलाता है और ताकि जो है देन उसकी जो बच जाएगी एशेज़ उसको जो है वो पानी में फेंक देगा। अब डॉक्टर जो है वो श्रीनिवास को बचाने की बहुत ज़्यादा कोशिश करते हैं, लेकिन उसकी जो सारी एफर्ट्स होती हैं वो फ्रूटलेस होती हैं। उसके बाद जो है वो इनकी लाइफ का एंड हो जाता है श्रीनिवास की। श्रीनिवास की जब लाइफ का एंड होता है तो उसके जो लास्ट मोमेंट थे या फिर जो लास्ट डेज थे लाइफ के, वो हमें क्या डिपिक्ट करवाते हैं।
वहाँ से पता चलता है कि श्रीनिवास जिस कंट्री में आया था, लंदन में मीन्स के या फिर ब्रिटेन में या इंग्लैंड में, वहाँ पे उसके साथ रेशियल डिस्क्रिमिनेशन हुआ। उसने खुद को अलोन फील किया। अब जब यहाँ पे ये था ना अपने लास्ट डेज में, तो ये सोच रहा था मैं अपने इंडिया वापस चला जाऊँ, लेकिन जब वो ये सोचता है तो कहता है कि वहाँ तो मेरा कोई है नहीं, तो मैं किसके पास जाऊँगा। तो मीन्स के The Nowhere Man के किसी भी इंसान का कोई खुद का पर्सनल लैंड है ही नहीं, कि अब कहीं भी जाने के लिए वो बचा ही नहीं है, तो इसकी यहाँ पे ही डेथ हो जाती है। ये था हमारा नॉवल जिसके अंदर हमने श्रीनिवास की जर्नी को डिस्कस किया है, जिसमें हमने देखा कि किस तरह से रेशियल डिस्क्रिमिनेशन की वजह से लोग जो हैं वो अपने लास्ट डेज भी, मीन्स के लाइफ के जो लास्ट मोमेंट्स हैं उनको भी पीसफुली जो है वो स्पेंड नहीं कर सकते हैं। मीन्स के ना ही श्रीनिवास के पास उसका खुद का पर्सनल लैंड था, वो एक एलिनेटेड कंट्री में था और हमेशा उसको एलिनेशन ही फेस करना पड़ा। उसकी वाइफ की डेथ के बाद से ही उसका जो बैड टाइम था वो स्टार्ट हो गया था और उसकी डेथ के साथ ही जो है वो उसकी खुद की डेथ, श्रीनिवास की डेथ के साथ उसकी खुद की ये जो बैड जर्नी थी वो ख़त्म हो गई थी। I hope कि आपको ये जो लेक्चर है वो समझ आया होगा। इसमें मेजर थीम रेशियल डिस्क्रिमिनेशन का था, एलिनेशन का था, लोनलीनेस का था। इस टाइप के जो थीम्स हैं वो आपको इस स्टोरी में मिलेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching my channel.